प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की पत्नी जशोदा बेन ने जहारकन के गोड़ा के एक महारेली में हिस्सा लेने पहुँची थी। कि उनके नेतरत्व में देश प्रगती के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि मैं चाहूंगी कि 2019 में भी मोधी ही देश के प्रधानमंत्री बने। वही केंद्र सरकार द्वारा लिये गए कड़े फैसलों पर जशोदा बेन ने कहां कि चाहे नोट बंदी हो या जी एस्टी। इन सब के भविश्य में परिणाम दिखेंगे। प्रधानमंत्री और उनकी पत्नी को लेकर मीडिया में कई बार बाते होती रहती है। उन बातों के खिलाब जाकर जशोदा बेन ने मोदी जी का समर्थन किया है जिस कारण विरोधोकों की जबान पर ताले लग गए हैं।